Hello student, स्वागत है आपका PIE Classes by Sachin Malik में। आज का टॉपिक क्लास नाइन्थ के लिए वर्कशीट नंबर 61। टॉपिक है रचनाएँ या इंग्लिश में बोलेंगे तो Construction. इसमें हमें फिगर्स बनानी होती हैं। देखो इसमें हमें आज क्या-क्या सीखना है। एक तो हमें सीखना है कि कोई भी आपको किसी भी लेंथ की ये लाइन दे रखी है, ठीक है, मान लो ये लेंथ ए बी से हमने दिखा दिया, इस लाइन को दो इक्वल पार्ट में हम कैसे डिवाइड करें, यानी इसका लंब समद्विभाजक कैसे खींचें या परपेंडिकुलर बाइसेक्टर इसका कैसे खींचें। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का मतलब है या लंब समद्विभाजक का मतलब है इस लाइन को दो बराबर बराबर हिस्सों में बांटना बिना स्केल से नापे। देखो तो हम कैसे करेंगे, मैं आपको सीधा सीधा बता देता हूँ। जैसे ये एग्जाम्पल नंबर 9.5 दे रखा है, नो एग्जाम नंबर 1 दे रखा, नाइन पॉइंट, ये जो हमने लाइन ली है, मान लो ये जो लाइन है ये 9.5 सेंटीमीटर की ही है, स्केल से खींच लोगे इतना तो आपको आता है। अब हम क्या करेंगे, हम कंपास लेंगे यानी प्रकार लेंगे, उसमें पेंसिल लगाएंगे बिल्कुल, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, एक बार हम कंपास की नोक पॉइंट ए पर रखेंगे। कहाँ पर रखेंगे, पॉइंट ए पर। और प्रकार कितना खोलना है, इस ए बी की लेंथ के आधे से ज़्यादा या पूरे से थोड़ा सा कम, हम पूरा भी खोल सकते हैं। या मान लो जैसे यहाँ पर अगर कंपास की नोक रखी है तो लगभग यहाँ तक आप खोल लो, कहाँ तक, यहाँ तक, इस पॉइंट तक आप खोल लो। तो अब इस पॉइंट से एक आर्क आप ऊपर लगाओगे और एक आर्क आप नीचे लगाओगे, कहाँ से, ए से। अब उतना ही कंपास खुला रहने देना है और पॉइंट बी पर अब आपको आ जाना है, या बी पर। अब बी पर फिर से एक आर्क ऊपर लगानी है और एक आर्क हमें नीचे लगानी है। तो देखो दो पॉइंट मिल गए, एक तो ये वाला पॉइंट मिल गया और एक इधर नीचे वाला पॉइंट मिल गया। इन दोनों पॉइंट को स्केल से एक सीधी रेखा में लाओ और एक हम यहाँ पर ये लाइन खींच देंगे। तो ये जो लाइन तुम्हारी आई है, this is known as perpendicular bisector या लंब समद्विभाजक। तो इस, ये जो पॉइंट हमें प्राप्त हुआ इस लाइन पर, इससे इधर वाला हिस्सा और ये इधर वाला हिस्सा, इन दोनों की लेंथ बिल्कुल बराबर होगी। आप चाहो तो स्केल से नाप कर देख सकते हो, ठीक है। तो ये हमने एग्जाम्पल वन में करा है कि लंब समद्विभाजक खींचना, ये इन्होंने देखो दिखा रखा है यहाँ पर, मैंने आपको बता दिया। अब देखो कहता है आइए त्रिभुज की रचना करते हैं। कैसे त्रिभुज की रचना, तो उस लिए, उसके लिए हमें क्या पता होना चाहिए, या तो तीनों भुजाएं पता होनी चाहिए या दो भुजाएं। तो त्रिभुज की रचना देखो करने के लिए या तो हमें उसकी तीन भुजा पता होनी चाहिए, या दो भुजाएं और उनके बीच का कोण पता होना चाहिए, या फिर दो कोण और उनके बीच की भुजा होनी चाहिए, और या समकोण त्रिभुज के लिए क्या पता होना चाहिए, कर्ण और एक भुजा, ठीक है। अब देखो जो भी हमें ये दे रखा है, कहता है 5.5 सेंटीमीटर भुजा वाला समबाहु त्रिभुज। समबाहु त्रिभुज का मतलब इक्विलैटरल ट्रायंगल, जिसकी तीनों साइड्स इक्वल होती हैं। तो कैसे बनाएंगे देखो, सबसे पहले हमने 5.5 स्केल से नाप के हमने ये ले ली पाँच पॉइंट पाँच, ठीक है। कितनी है इसकी लेंथ? पाँच पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। अब क्या करो, कंपास में पेंसिल लगाओ। कंपास की नोक कहाँ पे रखेंगे? पॉइंट ए तक, क्योंकि बाकी तीनों साइड भी पाँच पॉइंट पाँच है। और पेंसिल को कहाँ तक नापेंगे? बी तक, ठीक है। कंपास की नोक ए पर रखी और पेंसिल की नोक कहाँ पर लिया है हम? बी पर लिया है, ठीक है। तो हमारी कंपास खुल गया जितना खोलना था हमें, कितना खोलना था? पाँच पॉइंट पाँच ही खोलना था। तो अब ए पर कंपास रखेंगे, कंपास की नोक रखेंगे और एक आर्क इस तरह से लगा देंगे। इसमें नीचे नहीं लगानी क्योंकि हमें ऐसा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर नहीं खींचना। तो एक आर्क ए से लगा दी, उतना ही कंपास खुला रहने देना है। अब एक आर्क हम बी से लगा देंगे, ठीक है। तो ये जो हमारा पॉइंट प्राप्त हो गया है इन दोनों आर्क को जहाँ पर कट कर रहे हैं, ये पॉइंट हो गया हमारा सी। तो सी को ए से मिला दो और सी को बी से मिला दो, बन गया जी समबाहु त्रिभुज। ऑटोमेटिक ये भी 5.5 आएगा और ये भी 5.5 आएगा, क्योंकि हमने ए बी की लेंथ नाप कर ही तो आर्क लगाई है, ठीक है। तो इस तरह से समबाहु त्रिभुज हम बना लेते हैं। चलिए अब स्वयं प्रयास कीजिए। क्या कहता है स्वयं प्रयास कीजिए मैं सबसे पहले ये कि एक त्रिभुज पी क्यू आर की रचना करनी है, जिसमें पी क्यू भुजा दे रखी है, क्यू आर दे रखा है और पी आर दे रखा है, यानी तीनों भुजाएं हमें दे रखी है। तो सिंपल है, मान लो पहले हमने यहाँ पे ले ली पी क्यू, ठीक है। पी क्यू कितना लेना है? चार सेंटीमीटर। अब भुजा दे रखी है क्यू आर तीन पॉइंट पाँच, तो क्यू आर जो है तीन पॉइंट पाँच हम खोल लेंगे। तीन पॉइंट पाँच प्रकार में पेंसिल लगाकर उसको खोल लो। कैसे? स्केल पर रखना, प्रकार की नोक जीरो पर रखना और पेंसिल की नोक को कहाँ तक ले जाएंगे? थ्री पॉइंट फाइव तक ले जाएंगे, ठीक है। या एक तरीका और है कि थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर की एक लाइन खींच लो। अब इस लाइन के बराबर आप प्रकार खोल लो, यानी प्रकार की नोक यहाँ रखो और पेंसिल की नोक यहाँ पर ले जाओ। और कुछ बच्चे जो स्केल से नहीं नाप सकते हैं उनके लिए मैंने तरीका बताया है। अब कहाँ से आर्क लगाएंगे, क्योंकि ये क्यू आर है तो क्यू होना ज़रूरी है इसमें। तो यहाँ पर प्रकार की नोक रखेंगे और एक आर्क हम इस तरह से लगा देंगे, ठीक है। अब तीसरी भुजा हमारी चार सेंटीमीटर है, वही चार सेंटीमीटर एक यहाँ पर लाइन खींच लो। अब इसे कंपास से नाप लो, यहाँ पर पेन कंपास की नोक रखी नीचे, ऊपर पेंसिल की नोक रखी, खुल गया। अब ये पी आर है तो पी से लगाएंगे, ठीक है। तो पी से एक और आर्क हमने लगा दी चार सेंटीमीटर। वैसे चार सेंटीमीटर हमारी पी क्यू भी थी, हम पी क्यू के बराबर खोल के भी लगा सकते थे। तो ये आ गया हमारा आर पॉइंट. तो बस इसको इससे मिला दो, इसको इससे मिला दो, बन गया हमारा त्रिभुज, ठीक है। ये हमारा एग्जाम्पल वन जैसा है। दस पॉइंट तीन सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचेंगे हम, ठीक है। ये जो है दस पॉइंट तीन सेंटीमीटर का ये रेखाखंड खींच लिया। ये मान लो ए बी है, तो कंपास पर पेंसिल लगाना, एक बार प्रकार की नोक ए पर रखेंगे, आधे से ज़्यादा खोलकर एक आर्क ऊपर एक आर्क नीचे, सेम काम हम बी से करेंगे और उन दोनों पॉइंट को मिला देंगे।
और ठीक है, ये कौन कैसा था? एग्जाम्पल नंबर वन जैसा था, ये एग्जाम्पल नंबर टू जैसा। ये दोनों क्वेश्चन अब आपको अपने आप करने हैं, सिंपल है। इसके बाद आपको क्या करना है, ये तीनों क्वेश्चन आपको साफ साफ अपनी कॉपी में करने हैं, उनकी एक बिल्कुल साफ सी फ़ोटो खींचनी है और अपने अपने सब्जेक्ट टीचर को क्या करना है, व्हाट्सएप पर सेंड करना है। धन्यवाद।